में। आकांक्षी जिला कांकेर में कृषि विज्ञान केंद्र से ट्रेनिंग लेने के बाद युवा कड़कनाथ चूजों का पालन कर रहे हैं। इससे मुर्गों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, वहीं युवाओं की आमदनी भी बढ़ रही है। चूजा पालन कर रहे युवा हिमांशु साहू ने बताया कि प्रशिक्षण के बाद उन्हें इंक्यूबेटर मशीन प्रदान की गई, जिससे मुर्गी के अंडों के तापमान को बढ़ाया जाता है। इससे उन्नत नस्ल के कड़कनाथ चूजे पैदा होते हैं।
कड़कनाथ का उत्पादन चालू कर दिया और कड़कनाथ के अलावा अन्य देसी नस्ल के मुर्गों का भी उत्पादन चालू किया, जैसा डिमांड आ रहा था उस हिसाब से। और उसके बाद फिर अभी के टाइम में हमारे पास बारह हज़ार की क्षमता का एक इंक्यूबेटर मशीन है, जिसमें हर हफ्ते लगभग दो हज़ार से तीन हज़ार अंडा से चूजा का उत्पादन होता है।
वहीं इस बारे में डॉक्टर डी सूर्याम ने बताया कि कृषि विज्ञान केंद्र में कड़कनाथ का प्रजनन इंक्यूबेटर मशीन की सहायता से हो रहा है। करीब दो लाख बीस हजार चूजे पैदा हुए हैं, जिसे कुक्कुट पालकों को बांटा जा रहा है।
2014 से कड़कनाथ के चूजे कृषि विज्ञान केंद्र झाबुआ मध्य प्रदेश से लेके आए थे। उसको हम हमने यहाँ पे रख के उसका प्रजनन कृत्रिम रूप से इंक्यूबेटर की सहायता से करके अब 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 तक लगभग दो लाख बीस हजार चूजे उत्पादन करके जिले के किसानों में, जिले के किसानों को और राज्य, दूसरे राज्य के भी किसानों को वितरण किया जा चुका है। चूँकि कड़कनाथ के मांस में जो है वसा और कोलेस्ट्रॉल का प्रतिशत बहुत ही कम रहता है दूसरे बर्ड्स की तुलना में, और इस इसमें आयरन आयरन और विटामिन दूसरे बर्ड्स की तुलना में ज़्यादा रहता है। इसी इसीलिए इस मांस का जो है औषधीय उपयोग किया जाता है।
डॉक्टर सूर्याम ने बताया कि कृषि विज्ञान केंद्र कांकेर में 2014 से कड़कनाथ मुर्गों का पालन किया जा रहा है। इसमें कोलेस्ट्रॉल कम पाया जाता है। यहां से अन्य राज्य के कुक्कुट पालक भी कड़कनाथ चूजे पालने के लिए ले जाते हैं। खुद के लिए तो सभी जीते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो समाज के हित के लिए अपना पूरा जीवन लगा देते हैं। ऐसे ही पर्यावरण प्रेमी हैं जांजगीर चांपा के कपिल श्रीवास, जिन्होंने बरसों से पौधे लगाकर पर्यावरण संरक्षण की दिशा में अनूठा प्रयास किया है। अपने इस कार्य के बारे में उन्होंने बताया कि अब तक वे करीब पचास हजार से ज्यादा पौधे लगा चुके हैं। ये सिलसिला वे आगे भी जारी रखेंगे।
पौधा लगात लगात दिमाग में के बहुत दिन ले लगातार पौधा लगात आए हूँ। मोला पचासों साल हो गए पौधा लगात। अब पचपन हज़ार ले ऊपर लग चुके हैं पौधा हर।
और मोर विचार है कि पौधा ला जब तक जीहूँ तब तक लगाहूँ।
कपिल के कार्यों को जनप्रतिनिधियों के साथ ही ग्रामीणों की भी सराहना मिल रही है। चांपा नगरपालिका के अध्यक्ष जय थवाईत का कहना है कि पर्यावरण मित्र के रूप में कपिल की पहचान पूरे क्षेत्र में बनी हुई है।
उनके लिए बहुत ज़्यादा जुड़ाव है। हमेशा वृक्ष लगाना और उसकी देखभाल करना, उसमें गर्मी के समय पानी लगाना, ये सब में उनका मैं बोलता हूँ चौबीस घंटे में कम से कम सात आठ घंटे बीत जाता है।
पर्यावरण संरक्षण की दिशा में वर्षों से जुड़े हैं और समाज के हर वर्ग के लोगों को पर्यावरण संरक्षित करने का संदेश दे रहे हैं कपिल। उनकी इच्छा है कि सभी लोग पर्यावरण के प्रति जागरूक हों और इसे संरक्षित करने के लिए कार्य करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम को लेकर जहां स्कूली बच्चों में उत्साह है, वहीं स्कूल प्रबंधन भी बच्चों को परीक्षा की तैयारियों के लिए प्रोत्साहित करने में जुटा है। इसके तहत भिलाई के कृष्णा पब्लिक स्कूल में परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम का सेल्फी जोन बनाया गया है, जहां बच्चे पूरे उत्साह के साथ सेल्फी लेने पहुंच रहे हैं और अपने साथियों के साथ सेल्फी भी ले रहे हैं। दूरदर्शन समाचार से बातचीत करते हुए इन छात्राओं ने बताया कि परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक सराहनीय पहल है और ये कार्यक्रम बच्चों के मन से परीक्षा के भय को दूर करने में मददगार साबित हो रहा है।
मोदी जी हमारे सबसे पहले प्रधानमंत्री जिनसे हम इतना कनेक्टेड फील करते हैं, क्योंकि हम उन्होंने हमारे लिए इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया है। हमारा जो मेन प्रॉब्लम है यूथ का स्ट्रेस, उसको कम करने के लिए हमारे लिए इनिशिएटिव चालू किया।
परीक्षा पे चर्चा एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है हमारे प्रधानमंत्री जी द्वारा। उनका कहना है कि परीक्षा को हमें एक पॉजिटिव एटीट्यूड में लेना चाहिए, इसके रिजल्ट को हमें ओवर हाइप नहीं करना चाहिए। जैसा कि हम सब जानते हैं कि बहुत से पेरेंट्स और टीचर चाहते हैं कि सारे स्टूडेंट्स 99 वाले ही परसेंटाइल में हो, लेकिन हर स्टूडेंट एक जैसा नहीं होता, सब अलग अलग होते हैं।
परीक्षा पे चर्चा मुझे लगता है कि it's like a connection with the Prime Minister. We feel more connected uh, with a personal connection. We have a personal connection with him. Before this uh, initi- was initiated, we felt distant. We हम लोग को बहुत लगता था कि बहुत दूर है, हम लोग अपने प्रॉब्लम्स नहीं बता सकते उन्हें। But with this new initiative of परीक्षा पे चर्चा, we feel कि हम लोग कुछ भी प्रॉब्लम्स हो, कोई भी क्वेश्चंस हो, क्यूरियोसिटीज़ हो, हम we can easily ask him और हम लोग को बेझिझक हम लोग उनसे बात कर सकते हैं। हम
वहीं स्कूल की प्राचार्य सविता त्रिपाठी का मानना है कि बच्चों को परीक्षा के तनाव से मुक्त करने में ये कार्यक्रम सहायक है। इससे बच्चे परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करने की दिशा में प्रोत्साहित होते हैं।
कार्यक्रम जो है ये बच्चों का स्ट्रेस बस्टर की तरह से मैं देखती हूँ इसको। ये एक उत्सव है जो पूरा देश मना रहा है और बच्चे जो इस समय बेहद तनावग्रस्त हो जाते हैं, उस तनाव से मुक्ति के लिए ऐसे कार्यक्रम होते रहने चाहिए और सभी बच्चों का इसमें इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। तो यह कार्यक्रम जो हमारे प्रधानमंत्री जी द्वारा प्रारंभ किया गया है कुछ वर्ष पहले, ये एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम मानती हूँ मैं इसे।
गौरतलब है कि 27 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश भर के स्कूली बच्चों से परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के माध्यम से संवाद करेंगे। भारत ने दूसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हरा दिया है। रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए मैच में भारत की ओर से रोहित शर्मा ने इक्यावन, शुभमन गिल 40, विराट कोहली 11 रन और ईशान किशन ने 8 रनों की पारी खेली। इसके पहले न्यूजीलैंड की टीम ने लगभग 35 ओवर में 10 विकेट के नुकसान पर 108 रन बनाए थे, जिसमें सबसे अधिक रन ग्लेन फिलिप्स ने 36 रन बनाया। वहीं भारतीय गेंदबाजों में सबसे अधिक तीन विकेट मोहम्मद शमी ने तथा दो दो विकेट हार्दिक पंड्या और वॉशिंगटन सुंदर ने लिए। मोहम्मद सिराज, कुलदीप यादव, शार्दुल ठाकुर को एक एक विकेट मिला। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।